ए डॉट फोर्टी वन पे अगर आप हो और अगर आप सी डॉट ट्वेंटी थ्री को अपडेट नहीं करते तो आपको C dot twenty four, C dot twenty five का अपडेट नहीं मिलेगा। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नई वीडियो के अंदर। और गाइस जैसा कि आप सभी को पता है कि सी डॉट ट्वेंटी थ्री का अपडेट आया हुआ है, ऑलमोस्ट दस से पंद्रह दिन के आसपास तो हो चुके हैं। सी डॉट ट्वेंटी टू वाले जो थे उन्होंने मोस्टली ने सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे अपग्रेड कर लिया है, लेकिन ए डॉट फोर्टी वन वाले जो हैं जिन, जिनका Realme seven Pro Android ten और ए डॉट फोर्टी वन पर है, वो अभी भी कंफ्यूज हैं कि क्या उन्हें ए डॉट फोर्टी वन से अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो उन्हीं के लिए है, उनकी कंफ्यूजन को मैं बिल्कुल क्लियर कर दूंगा। और यहाँ पर एक बात और बताऊंगा जो आपको कंसर्न करनी चाहिए। अभी वो हंड्रेड परसेंट श्योर तो नहीं है, लेकिन मेरे को सुनने में आया था। तो बिना किसी तरीके वीडियो को शुरू करते हैं। पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और इंट्रो चलने देते हैं। तो दोस्तों यहाँ बात करते हैं सबसे पहले अपडेट की। तो guys C dot twenty three latest update है Realme seven Pro के अंदर, और ये अपडेट सिर्फ और सिर्फ सी डॉट ट्वेंटी टू वालों के लिए नहीं है, जबकि ए डॉट फोर्टी वन वालों के लिए भी अपडेट रोल आउट कर दिया गया है Realme की तरफ से। और अब इसका मतलब ये है कि अब जो पहले ए सीरीज चल रही थी और सी सीरीज चल रही थी अलग अलग Realme seven Pro के अंदर, अब वो सारी की सारी मर्ज होकर सिर्फ और सिर्फ सी सीरीज चलेगी। नेक्स्ट जो अपडेट्स आएंगे वो C dot twenty four, C dot twenty five, C dot twenty six आने, ये सब अपडेट्स आएंगे इन फ्यूचर। तो गाइज अभी भी ए डॉट फोर्टी वन वाले जो हैं वो कंफ्यूज हैं कि भाई उन्हें सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे अपडेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या उन्हें चेंजेस देखने को मिलेंगे, कितना उन्हें इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा, कितना डिक्रीजमेंट देखने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर मैं आपको सबसे पहली बात बता देता हूँ, ए डॉट फोर्टी वन वालों के लिए अगर एंड्रॉइड इलेवन पे उन्हें अपग्रेड करना है तो C dot twenty three update जो है वो पहला स्टेप है। और गाइज अभी यहाँ पर कोई गारंटी तो नहीं है, लेकिन मेरे एक सब्सक्राइबर ने मेरे को डी एम करके बताया था कि उन्होंने Realme community में कोई पोस्ट पड़ी थी कि अगर आप C dot twenty three update नहीं करते तो आपको इन फ्यूचर वालों के फोन के अंदर नहीं मिलेंगे। मतलब मतलब ए डॉट फोर्टी वन पे अगर आप हो और अगर आप सी डॉट ट्वेंटी थ्री को अपडेट नहीं करते तो आपको C dot twenty four, C dot twenty five का अपडेट नहीं मिलेगा। गाइज यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताता हूँ, ये अभी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, मैं इसके बारे में रिसर्च कर रहा हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसके रिगार्डिंग जैसे ही मेरे को इन्फॉर्मेशन मिलेगी मैं आपको प्रॉपर इन्फॉर्म कर दूंगा। और अब बात करते हैं ए डॉट फोर्टी वन वालों को क्या क्या ध्यान में रखना चाहिए अगर वो सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे अपग्रेड कर रहे हैं तो। तो guys A dot forty one Android eleven Realme U I one point zero के अंदर Realme seven Pro बहुत स्मूथ चलता है। मेन बात तो यही है, उसका रीजन यही है कि भाई भाई Realme seven Pro जब रिलीज हुआ था तो इसके अंदर out of the box Android ten, Realme U I one point zero, A dot twenty three का अपडेट था।
है और ये
और ए डॉट ट्वेंटी थ्री भी बहुत बढ़िया वर्जन था इस Realme seven Pro के अंदर, जिसके बाद इसके काफी सारे अपडेट्स आए और ट्वेंटी थ्री से फोर्टी वन तक आ गया है ये। तो आप अंदाजा लगा सकते हो कि कितना इसकी स्टेबिलिटी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट आई थी। सी डॉट ट्वेंटी टू वालों ने अगर सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे अपग्रेड किया तो उन्हें कुछ ज्यादा डिफरेंस फील तो नहीं होगा, पांच से दस परसेंट होगा। लेकिन A dot forty one वाले जब सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे अपग्रेड करेंगे, सबसे पहला जो उन्हें चेंज फील होगा वो होगा एनिमेशन स्पीड का। ऐप ओपनिंग्स, एनिमेशन और बैक जेस्चर जो है वो Realme U I one point zero के अंदर फास्ट चलते हैं जितने, उतने fast C dot twenty three Android Realme U I two point zero के अंदर नहीं है। आपको सडनली ऐसा फील होगा कि आपका फोन बहुत ज्यादा स्लो हो गया है। भले आप विंडो एनिमेशन स्केल्स को पॉइंट फाइव सेकंड कर लो, जीरो कर लो, बट आपको आपका फोन जो है वो बहुत ज्यादा स्लो फील होने वाला है। उसके बाद है battery backup. Guys Realme U I two point zero के अंदर एनिमेशंस को ऐड किया गया है, काफी ज्यादा एनिमेशंस ऐड किए गए हैं और एक तरह से यार ये यू आई बहुत हैवी हुआ है, जिसका एक नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा है इसके बैटरी बैकअप को लेके। गाइस मैंने हर सिचुएशन में इसे यूज कर लिया है और मेरे को आठ और या साढ़े आठ घंटे से ऊपर का स्क्रीन ऑन टाइम नहीं मिल रहा है Realme seven Pro के अंदर, जबकि ए डॉट फोर्टी वन वालों ने काफी सारे स्क्रीनशॉट्स मेरे को शेयर किए थे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर और डी एम किए थे मेरे को इंस्टाग्राम पे। तो उन्होंने मेरे को जो स्क्रीन ऑन टाइम दिखाया है ना, उनमें एवरेज जो मेरे को लगा है वो नौ घंटे के आसपास का लगा है, मतलब नौ घंटे मिनिमम मिनिमम रहा ही है उनका स्क्रीन ऑन टाइम। तो यहाँ पर स्क्रीन ऑन टाइम और बैटरी बैकअप तो गाइज डेफिनेटली डिक्रीज होगा C dot twenty three update के अंदर। उसके बाद बात की जाए अगर परफॉर्मेंस की, तो गाइस परफॉर्मेंस में इतना कुछ ज्यादा इंप्रूवमेंट तो नहीं लगा मुझे। मेन बात तो यही है, ए डॉट फोर्टी वन के हिसाब से तो और आपको थोड़ा सा कम परफॉर्म लगेगा वो, क्योंकि उसका सिस्टम रिसोर्सेज को जो है वो और ज्यादा यूज कर रहा है। और मेन बात यही है कि भाई यूआई हैवी हो गया है तो फिर सी पी यू को ज्यादा जोर लगाना पड़ रहा है। और B G M I game play जो है वो स्टार्टिंग में मैंने बोला था कि मेरे को बहुत बढ़िया खेलने को मिल रहा है, हाँ स्टार्टिंग में मिला था, लेकिन अब का सिनेरियो कुछ और है। जैसे मैं बी जी एम आई को ऑन करता हूँ, पांच या दस मिनट के बाद सी पी यू जो है वो हंड्रेड परसेंट यूजेस पे चला जाता है। ऐसा क्यों हो रहा है मेरे को अभी तक नहीं पता लगा, मैं इसके बारे में रिसर्च कर रहा हूँ। लेकिन अगर ये सॉफ्टवेयर की वजह से है तो फिर अगर आप ए डॉट फोर्टी वन पे हो और पबजी ज्यादा खेलते हो तो गाइज फिर C dot twenty three update आपके लिए नहीं है, आप बहुत परेशान हो जाओगे, आपकी बी जी एम आई वैसे भी प्रॉपर नहीं चलेगी। और उसके बाद मेन बात कैमरास, तो गाइज कैमरा कुछ खास नहीं रह गए हैं और फ्रंट कैमरे की हालत तो इतनी खस्ता कर दी है ना, मतलब कोई हद नहीं है। यहाँ पर मैं ए डॉट फोर्टी वन वालों को ये बता रहा हूँ कि C dot twenty three update के बाद आपको क्या क्या फील होगा, ठीक है। ए डॉट फोर्टी वन वाले जब भी इसे अपडेट को करना चाहें तो वो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और वो जो आपको नेक्स्ट अपडेट्स नहीं मिलेंगे उसका भी कंफर्म नहीं है, जैसे ही कंफर्म होगा मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और अब मैं आपको बताता हूं अपने सजेशन। तो गाइस अभी तो मैं आपको कहूंगा कि अगर आपके पास ए डॉट फोर्टी वन update है और आपका जो मेन कंसर्न है वो है battery backup, charging speed, performance smoothness और कैमरा परफॉर्मेंस जो है वो आपको मेन चाहिए, उसके अलावा आपको और कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखता आपके लिए, तो फिर आपको ए डॉट फोर्टी वन पर ही रहना चाहिए अभी के लिए। और अगर आपको नए फीचर्स एक्सपीरियंस करने हैं, नया डार्क मोड एक्सपीरियंस करना है, नए आइकन्स एक्सपीरियंस करने हैं, तो फिर आप जा सकते हो Realme U I two point zero C dot twenty three update के लिए। लेकिन आपको अपने माइंड को ये बिठा के चलना पड़ेगा कि भाई आपको उसके अंदर बग्स बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, सिर्फ नाम का स्टेबल है, अभी कोई खास स्टेबल ये फोन नहीं है, मतलब अगर आप इसे रीस्टार्ट करने के बाद स्टार्टिंग में चार से पाँच घंटे आप इसे बहुत बढ़िया चलाओगे, बहुत बढ़िया चलेगा, लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा इसकी इसकी जो स्पीड है वो स्लो होती जाएगी, गैलरी भी स्लो होती जाएगी, मतलब हर ऐप ओपनिंग जो है वो स्लो हो जाएगी। अब गाइस यहाँ पर मेरे को अपडेट किए हुए अब एक हफ्ते के आसपास हो गया है। जो मैंने रिव्यू डाला था वो तीन दिन का रिव्यू था और काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे भाई रिव्यू डालो रिव्यू डालो, इसलिए रिव्यू डाला। बट एक हफ्ते के बाद मेरे को और ज़्यादा इसके अंदर नेगेटिव पॉइंट्स दिखे हैं। अब काफ़ी सारे लोग कहेंगे यार तू सी डॉट ट्वेंटी थ्री के बहुत कंप्लेंट्स कर रहा है, लेकिन भाई कंप्लेंट करेंगे अगर हैं तो फिर करनी बनती हैं। अब मैं इसकी इसकी बेफालतू में अब मैं इसकी बेकार में तारीफ तो नहीं करूंगा ना, क्योंकि अब बाई चांस मैं इसे बोल दूं भाई सी डॉट ट्वेंटी थ्री बहुत अच्छा है आप अपडेट कर लो कर लो कर लो, और ए डॉट फोर्टी वन वाले अगर इसे अपडेट करेंगे तो भाई मतलब उनकी रोन ही निकल जाएगी, इतनी बुरी परफॉर्मेंस आपको इसमें देखने को मिलेगी। क्योंकि वन पॉइंट जीरो वाले तो यार मतलब बहुत स्मूथ चलता है यार वन पॉइंट जीरो पे तो बस सी बट टू पॉइंट जीरो पे तो एनिमेशंस को ऐड करके ना यू आई को बहुत हैवी कर दिया है। मेन बात ये आपको एम आई you आई वाली फील आने लग जाएगी, तो मेन बात यही है। गाइस अगर आप अपडेट करना चाह रहे हो या फिर आप सोच रहे हो कि भाई आपको ए डॉट फोर्टी वन से सी डॉट ट्वेंटी थ्री पे जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, सबसे पहले आप अपनी प्रेफरेंस चेक करो भाई आपको चाहिए क्या, स्मूथनेस, परफॉर्मेंस, कैमरा और स्टेबिलिटी। अगर आपको ये चाहिए तो फिर आप अभी ए डॉट फोर्टी वन पे रहो। और अगर आपको नए फीचर्स एक्सपीरियंस करने हैं, सब कुछ नया एक्सपीरियंस करना है, कैमरा, you आई, मतलब हर कुछ, तो आप टू पॉइंट ओ पे आ सकते हो। बट वही है कि अपने माइंड को सेट करके आना। तो गाइज ये थी वीडियो, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। कुछ भी पूछना हो, कुछ भी क्वेरी हो, नीचे कमेंट कर देना, आप मेरे से इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लेना, वहां पर मैं आपको प्रॉपर रिप्लाई कर दूंगा। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.